Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे लाभ हानि यानी कि प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो पूरा वीडियो आप देखिएगा क्योंकि आपको मालूम है प्रॉफिट लॉस कितना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, एक टीवी की कीमत में पांच सौ रुपए की बढ़ोतरी होती है तो कीमत बढ़कर के दस हजार पांच सौ रुपये हो जाती है। तो बताएं कि टीवी की कीमत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। देखिएगा कितने की वृद्धि हुई है, पांच सौ रुपए की। पांच सौ रुपए की जब वृद्धि हो गई तो टीवी की कीमत कितनी होगी, दस हजार पांच सौ। दस हजार पांच सौ ही तो हो गई है। अगर ये वृद्धि नहीं होती तो उस टीवी की कीमत कितनी रहती, दस हजार। भाई दस हजार ही तो रहती, क्लियर। लेकिन बढ़ोतरी होने के बाद दस हजार पांच सौ हुई है। दस हजार पांच सौ कब हुई है, जब पांच सौ रुपए की वृद्धि हो गई है। तो हमें यह पता है कि पांच सौ रुपए की जो वृद्धि हुई है वो दस हजार पर हुई है। कितने पर हुई है, दस हजार पे ये वृद्धि हुई है। और प्रतिशत के लिए आप अच्छे से जानते हैं कि सौ से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि हमें जो प्रॉफिट हो रहा है वो पांच सौ रुपए का जो हो रहा है वो कॉस्ट प्राइस पर होगा। और कॉस्ट प्राइस हमेशा लाभ निकालो चाहे नुकसान, हमेशा कॉस्ट प्राइस पे निकलता है। तो हमने कॉस्ट प्राइस कैसे निकाला, जो बढ़ोतरी हुई थी हमने उसको घटा दिया तो हमें पता चल गया कि दस हजार रुपये हमारा उसका प्राइस था। आप देखो दो जीरो से मैं ये दो जीरो कटा दूंगा, दो जीरो से ये वाले दो जीरो कटा दूंगा, बचा केवल पांच। तो हमको पता लग गया कि कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, पांच परसेंट की केवल वृद्धि हुई है। पहला ही ऑप्शन सही जवाब है। भाई यहां पांच सौ रुपए की वृद्धि हुई थी, सीधा सीधा पता लग रहा है, लेकिन उस वृद्धि को प्रतिशत में पूछा है तो पांच प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, दो संख्याएं तीसरी संख्या से बीस परसेंट एवं पच्चीस परसेंट कम है। पहली संख्या, दूसरी संख्या और ये तीसरी संख्या। बोला है कि तीसरी संख्या से बीस परसेंट, अब तीसरी संख्या आपकी सौ होगी, पहली बीस परसेंट कम हो जाएगी तो अस्सी और ये पच्चीस परसेंट कम हो जाएगी तो पिचहत्तर हो जाएगी। दूसरी संख्या पहली से कितना कम है, ये जो दूसरी संख्या है ना ये पहली से कितना कम है, तो आप देखोगे पांच कम है। किससे, पहली संख्या से, यानी कि अस्सी से। लेकिन इसको प्रतिशत में बताना है तो प्रतिशत के लिए आप सौ से मल्टीप्लाई कर दोगे। चलो पांच से मैं इसे कटा दूं पहले या बीस से कटा दूं, बीस चौके अस्सी और बीस पंजे सौ, पांच पचे पच्चीस और बटे में कितना चार, चार छह चौबीस, एक बचेगा एक ऊपर बटे में चार, चार पूर्णांक एक बटे चार। देखो पहले ही ऑप्शन में आपको मिल जाएगा, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। छह पूर्णांक एक बटे चार परसेंट ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य नौ सौ रुपये है। क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस नौ सौ रुपया है।
यदि उस वस्तु को 720 रुपए में बेचा जाए, यानी कि सेलिंग प्राइस 720 रुपए है, तो कितना प्रतिशत की हानि होगी। अब सीधा सीधा समझ लीजिए कि हमारी कोई वस्तु 900 रुपए की थी और उसे हम 720 रुपए में बेचेंगे तो हमें तो नुकसान हो जाएगा ना भाई। ज्यादा में बेचते तो फायदा, 900 रुपए की चीज को हम कम में बेच रहे हैं 720 में, तो हमें 180 रुपए का नुकसान हो रहा है, हानि हो रहा है, नुकसान हो रहा है, ठीक है, 180 रुपए का। अब यही नुकसान हमको प्रतिशत में बताना है, तो प्रतिशत में बताना है, हाँ, लाभ निकालिए चाहे हानि, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर निकलेगी, तो कॉस्ट प्राइस को रखेंगे बटे में, और प्रतिशत में बताने के लिए 100 से मल्टीप्लाई आपको करना है। चलो दो जीरो से मैं ये दो जीरो कटा दूंगा, नौ दूने का अठारह कट जाएगा और एक ही जीरो, यानी कि 20 बार में कट गया, तो 20% की हानि है। जो हानि है वो कितनी है भाई, वो हानि 20% की है। यही हो जाएगा प्रश्न का सही जवाब, 20%, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर हो गया सभी को। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, क्रय मूल्य पर 40% का लाभ विक्रय मूल्य पर कितने प्रतिशत लाभ के बराबर होगा। यह बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, क्रय मूल्य पर 40% का लाभ, यानी कि क्रय मूल्य जब हमें नहीं पता है तो हम उसे 100 मान लेंगे, और क्रय मूल्य पर जो लाभ दिया गया है, जो लाभ दिया गया है वो 40 का है। 40% मतलब 100 रुपए का 40% निकालेंगे तो 40 ही हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा सेलिंग प्राइस क्या रहेगा, 140। भाई 100 रुपए की चीज पर 40% का लाभ कब होगा, जब हम उसे 140 रुपए की बेचेंगे। तो हमारे पास लाभ हमें कितना दे रखा है, 40 रुपए का। ये लाभ हमें 40 रुपए का कब होगा, जब हम 140 रुपए में बेचेंगे तब होगा। हमसे पूछा प्रतिशत लाभ के बराबर है, ये 40 का लाभ जब होगा जब हम वस्तु को 140 में बेचेंगे। तो 140 गुने 100, जीरो से जीरो कट गया, दो से दो बार में कट गया, दो से सात बार में कट गया, दो कमल पे 100 से कर देंगे तो 200 बटे में ये सात, सात दूनी का चौदह कटेगा, छह बचेगा साठ, सात अट्ठे छप्पन, सात अट्ठे छप्पन कट गया, ठीक है। अब यहां पे देखिए 200 के बटे में सात, इसको काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने अभी अभी ऑप्शन पे नजर डाली तो 200 के बटे में 7% मुझे आगे सॉल्यूशन करने के लिए कहा ही नहीं गया है, वो यहीं पे आंसर दे रहा है, आगे सॉल्व करना ही नहीं है। 200 के बटे में 7% बी ऑप्शन में दिया गया है, ये बिल्कुल सही जवाब हो गया, आगे सॉल्व नहीं करना। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पांच वर्ष के बाद छत्तीस सौ रुपए के ऋण को पांच बराबर वार्षिक किस्तों में चुकाना है। यदि साधारण ब्याज की दर 10% हो तो प्रत्येक किस्त का मान क्या होगा। आपको देखिए क्या कर लेना है, पांच वर्ष है ना, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष और ये पांच वर्ष। पांच वर्ष के लिए आपको सौ रुपये राशि मान लेनी है। ये पहले वर्ष की सौ रुपये, ये दूसरे वर्ष की सौ रुपये, ये तीसरे वर्ष की सौ रुपये, ये चौथे वर्ष की सौ रुपये और ये पांचवें वर्ष की सौ रुपये। तो पहले वर्ष जो ब्याज है वो सौ रुपये का रहेगा। अब यहां पे हमें जो रेट है वो दस परसेंट का है। अब देखना, इस वाले सौ पे दस परसेंट का रेट लगेगा तो ये एक सौ दस हो जाएगा। भाई अब यहां से नप लीजिए, अगर मैं दस परसेंट रेट लगाता हूं दस परसेंट का तो क्या होगा, सौ पे दस परसेंट दस ही तो हो जाएगा, सौ पे दस परसेंट दस हो जाएगा। अब इस वाली से लगाइए, इस वाली से चलिए लगाते हैं, इस वाली से हम लगाएंगे तो देखिए दस परसेंट इसका और दस परसेंट इसका बीस हो जाएगा ना, तो ये एक सौ बीस लिख दीजिए। अब यहां से लिखिए दस इसका, दस इसका, दस इसका, तीस हो गया ना, तो एक सौ तीस लिखिए। अब यहां से रखिए दस इसका, दस इसका, दस इसका और दस इसका, एक सौ चालीस हो गया, एक सौ चालीस लिखिए। अब सबको जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, सबको जोड़ देंगे तो छह सौ हो जाएगा। कितना हो रहा है सबको जोड़ने पे छह सौ रुपये हम ब्याज का दे रहे हैं और यहां कितना दे रहे हैं छत्तीस सौ रुपये। यहां हमारा कितना हो गया छत्तीस सौ, यानी कि छह सौ रुपये छत्तीस सौ रुपये के बराबर है, तो सौ हमारा कितने के बराबर हो जाएगा, छह सौ के बराबर। ठीक है, तो ये जो राशि मैंने सौ मानी थी असल में रियल में वो छह सौ है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है नौ सौ चौवालीस रुपए के ऋण को चार बराबर किस्तों में चुकाना है। यदि साधारण ब्याज की दर बारह परसेंट वार्षिक हो तो प्रत्येक किस्त का मान क्या होगा। चलिए चार वर्ष के लिए है ना, तो ये पहली वर्ष का सौ रुपया, ये दूसरी वर्ष का, ये तीसरी वर्ष का और ये चौथी वर्ष का सौ रुपया। रेट बारह परसेंट है तो पहली साल का बारह निकालेंगे तो ये एक सौ बारह हो जाएगा। अब दूसरी साल के लिए बारह इसका, बारह इसका तो एक सौ चौबीस। अब तीसरी साल के लिए बारह बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस यानी कि एक सौ छत्तीस हो जाएगा। सबको ऐड कर लो तो दो दो चार छह, छह छह बारह का दो कैरी का वन, एक दो तीन और तीन छह कैरी का वन सात, एक दो तीन चार, ये हो गया चार सौ बहत्तर। कितना हो गया भाई, चार सौ बहत्तर हो गया। और जबकि हमारा था कितना, नौ सौ चौवालीस था, तो चार सौ बहत्तर से नौ सौ चौवालीस आप सीधा सीधा जानते हैं दो गुना है। कितना है भैया, दो गुना है। क्लियर, इतनी बात आपको मालूम है। और आपने कितना माना था ऋण को, सौ माना था एक साल का, ठीक है, सौ माना था, तो ये इसका दो गुना है ना, तो सौ का दो गुना कितना हो जाएगा, दो सौ। सवाल खत्म। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया या शेयर नहीं किया तो कर दीजिए, ताकि सभी बच्चों तक सीखने को पहुंचे ऐसी जानकारी। ठीक है, धन्यवाद।